नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, ये वीडियो मैं लेकर आई हूँ ट्वेल्थ क्लास के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए। और बेटा, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आपका लास्ट चैप्टर समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के मूर्ति शिल्प की आखिरी दो मूर्तियाँ। एक का नाम है गणेश, जिसके चित्रकार हैं, जिसके मूर्तिकार हैं पीवी जानकी राव, और दूसरे मूर्ति शिल्प है अनसुनी चीखें, जिसके मूर्तिकार हैं अमरनाथसहगल। तो बेटा शुरू करते हैं वीडियो को। तो बेटा जो मूर्ति शिल्प इस वक्त आपको दिख रहा है, इस मूर्ति शिल्प का नाम है गणेश, जैसा कि आपको दिख भी रही होगी इसकी सूंड। और इस मूर्ति शिल्प के मूर्तिकार का नाम है पीवी जानकी राव। ठीक है, तो इस मूर्ति शिल्प को अगर हम ध्यान से देखें तो इन्होंने बना रखा है इसको कुछ तारों से, कांस्य धातु से, टीन से, तार से, तांबे से, ठीक है, सारी चीज़ों से उन्होंने इस मूर्ति शिल्प को बनाया हुआ है। इसके जो दोनों हाथ हैं, दोनों हाथ में आपको वीणा दिख रही है, एक हाथ में आपको गदा दिख रही है, शंख दिख रहा है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ों से मतलब इन्होंने गणेश को बनाया है यहाँ पर। अब हम इसकी डिटेलिंग कर लेते हैं थोड़ी सी। पीवी जानकी राव इसके मूर्तिकार हैं। ऑक्सीकृत तांबा, टीन, तार से इस मूर्ति शिल्प को उन्होंने बनाया है। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखी हुई है ये मूर्ति शिल्प। समकालीन दौर की है और 1970 से 80 के बीच में पीवी जानकी राव ने इस मूर्ति शिल्प का निर्माण किया है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों से यानी 1970-80 के बीच ऑक्सीकृत तांबे, टीन व तारों के माध्यम से छह भुजाओं वाले नृत्यरत गणेश को खूबसूरत आकार दिया है। गणेश जी के दो हाथों में वीणा दिखाई गई है, वीणा वादन करते दिखाया गया है। शेष हाथों में आपको शंख, चक्र, गदा, पद्म धारण किए हुए उनको दिखाया गया है। मूर्ति में आकार की सुघड़ता, सुघड़ता होती है बेटा निपुणता, सफाई से किसी काम को करना सुघड़ता कहलाता है। इसके अलावा निरंतरता, सतह की संरचना, विविधता तथा तारों की सहायता से उत्कृष्ट अलंकरण व दक्षिण भारत की लोक कलाओं को पुनर्जीवित करने का प्रयास मूर्तिकार की आकांक्षा इस मूर्ति शिल्प को देख करके प्रकट होती है। तो इस मूर्ति में गतिशीलता के भाव को प्रकट किया गया है। पारंपरिक मूर्तियों से थोड़ा सा अलग आधुनिकता की विशेषता इस मूर्ति शिल्प को प्रदान की गई है। जान लेते हैं पीवी जानकी राव जी के बारे में थोड़ा सा। तो 1930 में मद्रास में इनका जन्म हुआ था। कॉलेज आर्ट कॉलेज मद्रास से इन्होंने फाइन आर्ट में मूर्ति कला और व्यावसायिक कला की डिग्रियां ली थी।
और भगत की मूर्तियां रहस्यवादी सिद्धांतों को, यहाँ पर भगत की बात हो रही है किसकी, पीवी जानकी राव की, तो इनकी जो मूर्तियां हैं वो रहस्यवादी सिद्धांतों को अभिव्यक्त करती हैं। इनकी मूर्तियों की मुख्य विशेषता है कि एक दूसरे की ओर मुंह करके ये मूर्तियां लगभग खड़ी हुई होती हैं। तांबे व तांबे के पतले तारों से अलंकृत इन मूर्तियों को किया गया है। इनकी कुछ प्रमुख जो दूसरी मूर्तियां हैं उसमें कृष्ण, गणेश, गरुड़, कृष्ण प्रमुख हैं। और जो इनकी दूसरी रचनाएं हैं यानी चित्र हैं तो वो हैं मैडोना एंड चाइल्ड और फ्लूट प्लेयर। ठीक है, ये इनके कुछ प्रमुख कृतियां हैं। अब जो दूसरा मूर्ति शिल्प हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है अनसुनी चीखें। और ये देखिए, ये है वो मूर्ति शिल्प। ठीक है, इस मूर्ति शिल्प के मूर्तिकार का नाम है अमरनाथसहगल। और इस मूर्ति शिल्प में अगर आप देखो तो एक परिवार दिखाई दे रहा है हमें, एक पुरुष है, एक महिला है, एक बच्चा है। तीनों के तीनों बहुत ज़्यादा गरीब, कुपोषण के शिकार और ऐसे त्राहिमाम करते हुए जैसे हर तरह से वो बिल्कुल परेशान हैं। यहाँ ऐसा लग रहा है कि मनुष्य तो मनुष्य है, ईश्वर ने भी इनके ऊपर कोई कृपा नहीं रखी है। तो ये तीनों ही मतलब ऐसे मुंह से भी और यहाँ तक कि इनके जो शरीर है उस पर कपड़े भी मूर्तिकार ने ऐसे पहनाने का प्रयास नहीं किया है। जान लेते हैं इस मूर्ति शिल्प के बारे में थोड़ा सा। तो अनसुनी सीखें मूर्ति शिल्प का नाम, मूर्तिकार अमरनाथसहगल, समकालीन आधुनिक दौर का चित्र है, कांस्य धातु से बना है। उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में इस मूर्ति शिल्प को इन्होंने बनाया है और ये राष्ट्रीय संग्रहालय आधुनिक, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय में आप इसको जा कर के देख सकते हैं। तो उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में अमरनाथसहगल द्वारा निर्मित इस कांस्य मूर्ति में यानी कि कांस्य धातु से बनी मूर्ति में एक ही परिवार के तीनों सदस्यों को यानी कि पिता को, माँ को और बच्चे को दरिद्रता और उससे उत्पन्न गहरी वेदना को प्रदर्शित करते हुए दिखाया है। लंबी आकृतियां हैं, खोखले पिचके हुए गाल हैं, विकृत चेहरे हैं, आकाश की ओर उठे हुए उनके हाथ हैं जैसे चीख चीख कर कह रहे हों, हे ईश्वर, इस धरा पर तो हमारी कोई सुनने वाला है नहीं। यहाँ शोषण है, अन्याय है तथा भ्रष्टाचार है जिसके वो शिकार हैं। अब आप ही हैं जिसके भरोसे हमारा अस्तित्व बचा है। ऐसा कब तक चलेगा? मूर्ति के विकृत चेहरे समाज के विकृत रूप तथा उसमें व्याप्त बुराइयों को दिखाने में सक्षम है। इस मूर्ति की चीख इतनी ऊंची थी कि मूर्तिकार अमरनाथसहगल को भारत के राष्ट्रपति ने पुरस्कार में सोने की पट्टिका भेंट की इसी मूर्ति शिल्प पर। तो देखिए कितना फेमस मूर्ति शिल्प है ये। थोड़ा सा जान लेते हैं अमरनाथसहगल जी के बारे में। तो इनका जन्म उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में हुआ पाकिस्तान के अटोक जिले में। अम्बेलपुर एक जगह का नाम है जहाँ पर हुआ। भारत पाकिस्तान बंटवारे के बाद वो भारत आ गए और उन्नीस सौ पचास ईस्वी में न्यूयॉर्क विश्वविद्यालय से कला में इन्होंने मास्टर डिग्री ली, ठीक है। दिल्ली के मॉडर्न स्कूल में अध्यापन का कार्य भी इन्होंने किया। अमरनाथसहगल दार्शनिक हैं, कवि हैं, कलाकार हैं और इनकी बहुत सारी रचनाएं जो हैं वो है अनगुइस्ड क्राइज, ये कांसे से बनी हुई है और इन्होंने जो कविता लिखी है वो है floating cries and abyss of life. तो बेटा ये थे आपके दो मूर्तिशिल्प, जिसमें कि ये है अनसुनी चूखे चीखें अमरनाथसहगल का और दूसरा है गणेश पीवी जानकी राव का। तो बेटा इसी के साथ ही आपका ये लास्ट चैप्टर और लास्ट मूर्तिशिल्प यहीं पे ख़त्म होता है। आशा करती हूँ आपको वीडियो समझ आई होगी, पूरा चैप्टर और यहाँ तक कि पूरा सिलेबस अच्छे से समझ आया होगा। तो बेटा प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें, जिससे कि अब मॉडल टेस्ट पेपर और प्रैक्टिस पेपर भी आप तक पहुँचते रहें।